आज मैं लेकर आई हूँ आंवला का बहुत ही टेस्टी अचार, जिसे बिना धूप के हम बनाएंगे, तुरंत बनाएंगे और तुरंत ये खाने लायक हो जाएगा। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमने लिया है 300 ग्राम आंवला, इसको अच्छे से धो करके ले लिया है। इसको हम उबालेंगे। तो आप इसे पतीले में भी उबाल सकते हैं, मैं इसको कुकर में जल्दी से उबाल के तैयार हो जाता है। तो पानी डालकर 2 सीटी लगा लेंगे और कुकर ठंडा होने के बाद हमने इसको निकाल करके आंवले को ठंडा कर लिया है। सर्दियों में फ्रेंड जितना हो सके आंवला का ज़्यादा से ज़्यादा सेवन करें, सेहत के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है ये आंवला और सीजनल चीज़ है फ्रेंड, सीजन में आसानी से मिल जाता है। तो इस, इसका ज़्यादा से ज़्यादा सेवन करें, चटनी के रूप में, आप इसे अचार के रूप में, मुरब्बा के रूप में, आप जिस तरह से भी खा पाएँ आंवला को तो ज़्यादा से ज़्यादा सेवन करें। हरी मिर्च को भी हमने काट करके ले लिया है। यहाँ पे लिया है जीरा, सरसों के दाने और यहाँ पे मेथी के दाने, जीरा, सारे चीज़ एक एक चम्मच हमने ले लिया है। इसको हम ग्राइंड कर लेंगे। तो दरदरा सा इसका पाउडर बना करके हमें तैयार कर लेना है। तो, तो ये लीजिए फ्रेंड, हमने पीस करके इसको तैयार कर लिया है। इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अब गैस पे रखेंगे कढ़ाई और इसमें डालेंगे 4 चम्मच तेल। तो हमने यहाँ पे सरसों का तेल इस्तेमाल किया है क्योंकि सरसों के तेल में ही अचार टेस्टी लगते हैं। तो तेल को हमें अच्छा सा धुआं छोड़ने तक गर्म कर लेना है। तो ये देखिए हमने अच्छे से इसको धुआं छोड़ने तक गर्म कर लिया है। अब गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे और इसमें डालेंगे 2 पिंच हींग। तो थोड़ा देर पक जाने देंगे। इसके बाद इसमें डालेंगे 2 चम्मच हल्दी। इसको भी थोड़ा सा हम पक जाने देंगे तेल में। और यहाँ पे हमने बारीक काट करके लिया है हरी मिर्च, इसको डाल देंगे। छोटे साइज के हमने हम हरी मिर्च दो दो तीन तीन टुकड़ा करके ले लिया है काट करके। तो इसको भी थोड़ा सा तेल में हम पकने देंगे। इसके बाद जो हमने मसाला पीस के रखा था इसको डाल देंगे। तो इसको हम मिक्स कर लेंगे सारी चीज़ों को और थोड़ी देर हम तेल में गरम गरम इसको पका लेंगे। इस तरह से फ्रेंड्स अचार तुरंत खाने लायक हो जाता है। इसको धूप में रखने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो ये देखिए अच्छे से पक गया है। इसमें डाल देंगे नमक। तो नमक थोड़ा सा अचार में ज़्यादा पड़ता है, इसलिए थोड़ा सा नमक ज़्यादा डालेंगे। इसे अचार ज़्यादा दिन तक टिकता है फ्रेंड। इसको भी अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। तो फ्रेंड्स ये अचार काफ़ी हेल्दी होता है। अगर खून की कमी है आपके शरीर में तो अचार इस तरह से बना के खाएं। और इसमें डाल देंगे लाल मिर्ची का पाउडर। थोड़ा सा इसको हम चटपटा बना रहे हैं।
क्योंकि अचार तो तीखा ही अच्छा लगता है खाने में। इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसके बाद इसमें डाल देंगे आंवला। तो आंवला को हमने इस तरह से टुकड़ा टुकड़ा कर लिया है। अगर आप चाहते हैं कि और छोटा साइज़ इसमें रहे आंवले का तो आप इसे चाकू से काट सकते हैं। तो मैंने दो दो तीन तीन टुकड़ा कर लिया है इसको आंवले को। इसको अच्छे से इसमें मिक्स कर देना है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो ये देखिए सारी चीज़ अच्छे से हो गई है और ये अचार बिल्कुल खाने लायक हो गया है। तो चलिए इस निकाल लेते हैं एक बर्तन में। आप चाहे तो इसे कांच के जार में भी भर करके रख सकते हैं। मैं भी इसे कांच के जार में ही रखूँगी फ्रेंड्स। तो आज की हमारी ये आंवला की हेल्दी और टेस्टी अचार की रेसिपी झटपट वाली आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएँ। धन्यवाद।